है गाइस विडियो में दो बहुत ज्यादा बेसिक और वेरेवल एवरीडे मेकप लुक क्रिएट करने वाली हूँ यह नो मेकप लुक में भी नहीं आते हैं और यह बहुत ज्यादा बेसिक हैं अगर आपके चैरे पर छोट छोटे ब्लैमिशिस हैं तो उनके लिए भी यह बह मेकप लुक क्रिएट कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं आज के मेकप लुक की तरफ तो गई सबसे पहले मैंने अपनी आइब्रोस को डिफाइन किया है इसके लिए मैंने ली है मिनी सो की जो आइब्रो पैंसिल है वो जनरली मैं आपकी हर एक मेकप टुटोरियल में यही में सबसे पहले आपको आउटलाइन करनी है और उसके बाद ब्रच से उसे थोड़ा सा मिक्स अप कर देना उसके बाद आपको लेना है कॉम्पैक्ट इसमें मैं कोई भी फांडेशन यूज नहीं करी हूं कॉम्पैक्ट को आपको कोई भी ब्रच से अपने पूरे फेस पर इससे आपके जो भी डलनेस हो जो भी ओलीनेस है वो सब कुछ चला जाएगा और यह जो प्रोड़ा आपको यूज करने हैं वह आपको संस्क्रीन के बाद करने एक बार कॉम्पैक्ट लग जाए उसके बाद हम बढ़ेंगे कॉम्पैक्ट के बाद आपको लेना हलका सा ब्लश ब्लश बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है पॉफेक्ली मैट लुक एक क्रियेट होने वाला है आज की इस वीडियो में और बहुत ही ज़्यादा गर्मियों के लिए भी यह बेस्डर्स के बाद आपको लेना है एक आइनर लगाले तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक क्रियेट हो जाता है सिर्फोसिफ आपको एक पूरा पूरी आइलिड पे सिर्फोसिफ एक आइलाइनर लगाना है और उसके बाद एक मिलती जूलती शेर लिप्स्टिक की अपने लिप्स पे लगा लेनी है दिन का मेकप है तो मैं आपको अच्छा लगा होगा अब बढ़ते हैं मुझे लगता है कि यह जो लूक है आपको अच्छा लगा होगा अब बढ़ते हैं दूसरे लुक की तरफ तो गयां दूसरे लुक में मैंने लिया है foundation stick और यह मैंने इसलिए लिया है क्योंकि मेरे face के एक side पर बहुत सारे दाग धबबे हैं तो अगर आपके face पे भी बहुत सारे दाग धबबे हो जो की compare से चिपाना possible नहीं हो तो आप यह तो concealer ले सकते हैं नहीं तो हलका सा एक बहुत ही ज्यादा जो लाइट कवरिज देता हो वह एक फाउंडेशन ले सकते हैं उसे अच्छे से अपने फेस पे ब्लेंड कर लें ब्लेंडिंग के बाद यह जो हमने फाउंडेशन लिया है वो सिर्फ उसे उदागदपय को चुपाने के लिए लिया ह के प्लेंड का वनीला पाउडर और फ्लफी ब्रश की हेल्प से आपको पूरे फेस पे उसे स्प्रेट कर लेना है उसके बाद मैं ले रही हूं अपनी आईब्रो पैंसिल और जैसे कि हमने पिछले वाले लुक में आईब्रोस को अपनी सेट किया था उसी तरीके से इस वाल अपनी ब्रश की हेल्फ से पूरी पूरी आईलिड पे सिर्फ उसे एक कलर लगाना है मैंने इसमें थोड़ा सा जो ब्राउन शेड है वो वाला कलर यूज किया है उसके बाद आपको लेना है ब्राउनसर ब्राउनसर मैंने इसलिए लिया है जैसकि मैंने आपको बता है हलका सा मैंने इसे न्यूड साइट में रखा है और ब्राउनसर आपको लगा लेना है उसके बाद आपको हलका सा ब्लश लगा लेना है बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है दिन में मैं जनरल झाल झाल सिस आखो का जो की पॉइंट है वो यह है कि अगर आप लाइनर ही सिर्फ लगा लेंगे ना तब भी आपके आखे बहुत जादा खुबसूरत बन जाएंगी आइलाइनर के बाद आप मेकप लूप को कम्प्लीट करें मसकारा से उसके बाद आपको एक नूड लिप्स्टिक ल अपस है और यह साटेन लिप्स्टिक है जो बहुत ही जादा अची लगती है यह मेरी वन आप दा फेवरेट लिप्स्टिक है और उसके बाद जैसे कि मैं आपको पिछले मेकप लूप में बताया था अगर आपको लगे कि आपके लिप्स्टिक थोड़ी सी डल है तो उसे इसे थोड़ी से डार्क लिप लाइनर से आउट लाइन करके ब्लेंड कर लें तो मुझे लगता है कि यह जो मेकप लूप है आपको दोनों ही अच्छे लगे होंगे आपको कौन सा ज्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएए इसके अलावा भी आ नीचे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं तो या ताट वर टूरे इस वीडियो से यू बाबाए